Hello everyone, this is Rupesh Mishra and I welcome you all to your channel that is MathVath. देखिए metric spaces के MCQs का ये हमारा थर्ड या फोर्थ वीडियो होगा और इसमें मैं चैप्टर नंबर सिक्स एंड सेवन कवर करने वाला हूँ। चैप्टर नंबर सिक्स के MCQ और चैप्टर नंबर सेवन के MCQ प्लस कॉन्सेप्ट दोनों कवर करने वाला हूँ। तो आप सभी मेरे बारे में जानते हैं, कुछ लोग नए जुड़े हैं तो वो मेरे बारे में जान लें। ये मेरा इंट्रोडक्शन है, you can see that clearly. ठीक है, जो चीज़ है वो सब कुछ परफेक्ट है कि हम लोगों को क्या पढ़ना है। जो metric spaces, वैसे तो ये पीडीएफ में मैंने सारे के सारे MCQs एक साथ ऐड कर दिए थे, जिसमें से हमारे यहाँ metric spaces continuity continuity तक हो गया था, यहाँ तक हो गया था, ये सारे पॉइंट्स हो गए थे। सिर्फ कौन से बने थे, बचे थे, कनेक्टेडनेस और कॉम्पैक्टनेस। तो चलिए without wasting time let's go on our first question. चलिए क्या है क्वेश्चन भाई, a compact set of a metric space is. Compact space जो सेट होता है वो दोनों आ, क्या कहते हैं, क्लोज्ड भी होता है और बाउंडेड भी होता है। ठीक है, कॉम्पैक्ट नाम इसीलिए रखा गया, इसकी डेफिनेशन में है। आगे नेक्स्ट है the uniform union of two compact sets in a metric space is also compact. भाई यूनियन ले रहे हो, दो ही कॉम्पैक्ट है, दोनों कॉम्पैक्ट बन जाएंगे। Let X D and Y rho be two metric space और उनके बीच में फंक्शन डिफाइन किया गया है फ्रॉम एक्स टू वाई। आप इसका वीडियो देखोगे तो उसमें काफ़ी सारे फैक्ट्स बताए हैं मैंने, ठीक है, तो आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। वैसे कोई बात नहीं है, अगर आप यहाँ पे डायरेक्ट भी है तो भी कॉन्सेप्ट समझ सकते हैं। F from X to Y be a continuous function, मतलब एक्स से वाई में जा रहा है तो कॉन्टिन्यूटी उसकी बनी हुई है। If X is compact then F image of close subset, close subset की इमेज क्या होगी, क्लोज हो जाएगी वाई में। ठीक है, क्लोज सबसेट की इमेज वाई में जाकर के इसके अंदर का क्लोज सबसेट उधर जाके वाई में भी क्लोज बन जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आ जाए cover P of X is called open cover of X if every set of P is a, अगर वो ओपन कहला रहा है, उसे ओपन कह पा रहे हैं हम, ठीक है, तो उसे भी क्या होना चाहिए, सब के सब ओपन होने चाहिए। आ रही बात समझ में? ठीक, आ जाइए आगे। X D be a metric space, X is called sequenci sequentially compact if every convergent sequence in X has convergent subsequence. ये हमारी थ्योरम थी, फैक्ट में मैंने बताया हुआ है ये चीज़, ठीक है। उसका अगर हर एक कन्वर्जेंट सीक्वेंस उसके पास एक सब सीक्वेंस हो कन्वर्जेंट, तब उसे हम सीक्वेंशियली कॉम्पैक्ट कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, X D be a metric space then X is totally bounded. Totally bound totally bounded proof करना है। टोटली बाउंडेड के केस में क्या होना चाहिए, देखिए अगर आप पढ़ेंगे तो every sequence in X contains a convergent sequence, ठीक है, every sequence in X contains a Cauchy subsequence, Cauchy subsequence होगा तब वो बाउंडेड होगा, केवल कन्वर्जेंट सीक्वेंस नहीं, कॉची सीक्वेंस होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि कॉची सीक्वेंस ऑटोमेटिक क्या बना देता है, कन्वर्जेंट बना देता है, और कन्वर्जेंट बना देगा तो वो हमारा बाउंडेड हो जाएगा। तो कॉची हो गया तो बाकी सारी चीज़ें हो जाएंगी। A close subset of a compact compact metric is compact. भाई कॉम्पैक्ट मेट्रिक का क्लोज निकालोगे तो कॉम्पैक्ट ही निकलेगा।
नेक्स्ट देखिए, every completely bounded metric space is completely bounded होगा तो वैसे ही बाउंडेड होगा, ठीक है। इसके बाद देखिए which of the following sets is compact, इनमें से कॉम्पैक्ट कौन सा है, ठीक। तो देखिए इन सब में ये जो जितने भी ये सेट्स बने हुए ये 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 इनमें से कोई नहीं, ये आपका कॉम्पैक्ट होगा, ठीक है। एक सेकंड, नहीं नहीं नहीं, ये तो इन्फिनिटी है ना, इन्फिनिटी तो अनबाउंडेड होता है और कॉम्पैक्ट की कंडीशन ही होती कि क्लोज होना चाहिए और बाउंडेड होना चाहिए। तो देखिए क्लोज इंटरवल कौन है यहाँ पे, ये है ए बी वाला क्लोज तो है ये, और बाउंडेड क्यों है, क्योंकि मैक्सिमम मिनिमम, मिनिमम ए है मैक्सिमम बी है, मतलब जो भी इंटरवल दिया उसमें ए और बी है हमारे पास। फ्लो फ्लो में गड़बड़ हो जाता है कभी कभार, ए बी आ गया, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, which of the following statement is not correct, इनमें से कौन सा करेक्ट नहीं है, ठीक है। देखिए ज़रा, Cantor set is bounded, Cantor set is open, सही नहीं है बोला है, ठीक है। Cantor set is closed, Cantor set is compact. भाई देखिए दो कंडीशन तो मिला करके एक कंडीशन बना दे रही है, जैसे बाउंडेड है और क्लोज्ड है तो उनको मिला करके आप कनेक्टेड बोल सकते हैं, सॉरी कॉम्पैक्ट बोल सकते हैं। तो ये तीनों तो सही बात है, है ना, क्योंकि अगर एक भी गलत होगी तो दूसरी ऑटोमेटिक गलत हो जाएगी, तीसरे से उसका कोई लेना देना नहीं होगा। तो यहाँ पे आपका ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, केवल कैंटर सेट ओपन नहीं होता, ठीक है। Metric space X D is called completely bounded, तो मतलब पूरा बाउंडेड है, if for every epsilon greater than zero it's, it's क्या वन एप्सिलॉन नेट एग्जिस्ट। नेट मतलब समझ रहे हो, मतलब उसके आसपास का नेबरहुड की बात कर रहा है, या नो एप्सिलॉन नेट एग्जिस्ट या अ फाइनाइट एप्सिलॉन एग्जिस्ट। हाँ ठीक है, अगर उसके finite number of epsilon net exist करेंगे तब उसे हम कम्प्लीटली बाउंडेड बोलते हैं। केवल एक नहीं और एक भी नहीं होगा तो भी ये दोनों तो गलत होंगे, ठीक है। Finite number of epsilon net होने चाहिए, ठीक है। आगे देखिए, देखिए question, in usual metric space R D compact set is, इनमें से कौन सा आर डी में कॉम्पैक्ट सेट होगा, ठीक। तो देखिए ये पहली बात तो क्लोज्ड भी होगा, बाउंडेड भी होगा, ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा और ये सब भी नहीं होंगे, क्योंकि तो इनफाइनाइट कलेक्शन ऑफ यूनियन है तो बाउंडेड तो होगा नहीं, बाउंडेड वाली कंडीशन नहीं देगा। इस पे आ जाइए, ये भी बाउंडेड नहीं है क्योंकि क्यू और जीरो वन का इंटरसेक्शन ले रहे हैं, तो हालांकि ये आएगा जीरो वन, लेकिन क्या ये बाउंडेड है, ओपन सेट आएगा ना। इधर आ जाइए, ये तो ठीक है, ए वन से लेकर एन तक के नंबर, और नेचुरल नंबर अनबाउंडेड होता है भाई, वन से स्टार्ट होगा इन्फिनिटी तक जाएगा, तो आंसर ऑप्शन ए सही है। इनमें से कॉम्पैक्ट कौन है वो मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, देखिए the continuous image of a connected set is, ऐसे सेट जो कनेक्टेड रहते हैं उनकी कॉन्टिन्यूस इमेज क्या होगी, वो भी कनेक्टेड होगी। Let X D be a metric space and X belongs to X, ठीक है। तो C X is, C X क्या होता है, सी एक्स के नाम से ही पता चलता है ये कॉम्पैक्ट सेट बनाना चाहता है, मतलब वैसे सी एक्स जो होता है वो कॉम्पैक्ट सेट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। ओपन इंटरवल टू थ्री और three four on real lines R, ये कैसे से, जो इंटरवल से कैसे है, टू से थ्री तक गया मतलब थ्री को लेना नहीं, और ये थ्री से फोर तक गया थ्री को लेना नहीं है, तो दोनों अलग अलग है, सेपरेटेड सेट्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आगे फिर क्या है, let X D be a metric space, G subset है एक्स का और G is equal to A union B भी है, ठीक है, where A and B are separated sets, A और बी में कुछ भी कॉमन नहीं है, उनका यूनियन जब आप ले रहे हैं तो आपको जी मिल जा रहा है और जी जो है वो हमारा एक्स का सबसेट है, ठीक है। If G is an open set then, अगर जी ओपन है तब, तो जी ओपन तभी हो सकता है जब ए और बी दोनों के दोनों ओपन हो, सिंपल सी बात है। जी ओपन कब आ सकता है, ये दोनों सेपरेटेड एकदम अलग हैं, कुछ कॉमन ही नहीं, तो दोनों ओपन होंगे तो ओपन आ जाएगा, ठीक है। आगे आ जाए नेक्स्ट क्या है, let X D be a metric space, ठीक, X comma Y belongs to capital X, ठीक है। Which of the following is true, इनमें से कौन सा सही है। तो देखिए कह रहे हैं कि अगर कॉम्पैक्ट सेट हम एक्स का या तो वाई के बराबर होगा या तो उनका इंटरसेक्शन फाई के बराबर होगा, ठीक है। भाई अगर सी एक्स और सी वाई बराबर होंगे तो उनका अगर इंटरसेक्शन लोगे बच्चों तो दोनों सेम है ना, तो दोनों में से कोई भी आ जाएगा, सी एक्स आ जाएगा तो सी वाई आ जाएगा, दोनों कॉमन ही है। या तो वो दोनों पूरे कॉमन आ जाएंगे तो पूरे बराबर आ जाएंगे, या तो उनमें से कुछ भी कॉमन नहीं आएगा। तो आंसर ऑप्शन यही एकदम परफेक्ट सही दिख रहा है, ठीक है। दूसरा वाला देखिए, दोनों not equal तो नहीं हो सकते, एक इक्वल एक यूनियन वाला इक्वल जरूरी नहीं है। इंटरसेक्शन वाले में आप श्योरिटी ला सकते हो, लेकिन यूनियन वाले में बड़ी दिक्कत होती है, हो सकता है कुछ कॉमन आ जाए। नेक्स्ट देखिए, let X D be a metric space and A B belongs, A B is subset of X, ठीक है। Sets A and B are said to be separated if, separated कब कहा जाएगा, अलग अलग कब कहा जाएगा, ये तो बताया हुआ है, सेपरेटेड सेट तो बता रखा है मैंने, है ना। अलग अलग कब कहा जा सकता है इसे, जब किसी एक का बार का इंटरसेक्शन दूसरे के साथ फाई के इक्वल है, मतलब किसी एक का बार, अब ए और बी दो हैं, किसी एक को कैसे कह दें, तो हम कहेंगे कि पहले बी पे बार लगा दो, ए के साथ इंटरसेक्शन कर दो वो भी फाई आए, और ए पे बार लगा दो और बी के साथ इंटरसेक्शन करो वो भी फाई आए, मतलब दोनों के दोनों फाई आने चाहिए। तो ये आंसर ऑप्शन आपका ए एकदम सही है। नेक्स्ट देखिए, which of the following set is connected, इनमें से कौन सा सेट कनेक्टेड है, है ना। तो देखिए इनमें से कौन सा सेट कनेक्टेड है, ठीक है, देख लेते हैं। तो देखिए कनेक्टेड की डेफिनेशन एक सिंपल सी होती है कि अगर हम किसी सेट को दो डिसजॉइंट सेट्स के यूनियन में लिख पाए, डिसजॉइंट है दोनों के दोनों, दोनों अलग अलग, ठीक है, तब हम उसे कनेक्टेड बोल सकते हैं, अदरवाइज डिसकनेक्टेड हो जाएगा। तो इसमें से ऐसा कौन सा सेट है, ऊपर अगर आप देखें इसमें से कौन सा ऐसा सेट है ए बी सी डी में जिसको दो के यूनियन के बराबर हम लिख सकते हैं ऐसे में। तो देखिए वैसे तो आंसर डायरेक्टली दिख रहा है, लेकिन मैं एक बार और समझाने की कोशिश करता हूँ कि कनेक्टेड सेट्स वो होते हैं जिनको हम दो सेट्स में तोड़ें जो कि हमारे डिसजॉइंट हों, और अगर हम तोड़ पाएँ, अगर हम तोड़ पाएँ तो वो हमारा, अगर तोड़ पाएँ तो डिसकनेक्टेड हो गया, और तोड़ नहीं पाए तो कनेक्टेड हो गया। तो इसमें से कौन सा ऐसे हैं सेट्स जिनको हम तोड़ नहीं सकते, बाकी तो सबको तोड़ सकते हैं, आर को नहीं तोड़ सकते। आप तोड़ के देखेंगे, जैसे आपने कहा चलिए ठीक है माइनस इन्फिनिटी से जीरो ले आते हैं और जीरो से इन्फिनिटी, आपने कहा तो ये तो तोड़ दिया हमने, नहीं आपने जीरो को छोड़ दिया, सब कुछ इंक्लूड करना पड़ेगा और डिसजॉइंट भी लाना पड़ेगा। आप कहोगे आप सर कि यहाँ पे क्लोज कर लीजिए, जब क्लोज करेंगे तो इनका यूनियन क्या आ जाएगा, कुछ ना कुछ कॉमन तो आ ही रहा है इसमें, ठीक है। चलिए ठीक, आर आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिए, देखिए next, let A be a compact subset, ठीक है, of a metric space and B be a close subset of B, be a close subset of X होना चाहिए। A be a compact subset of metric space and B be a close subset of A लिखना चाहिए यहाँ पे, तो या तो यहाँ पे एक्स होना चाहिए, कुछ मिसप्रिंट है। Such that A intersection B, तो यहाँ पे बी नहीं होगा यानी ए होगा यहाँ पे। A intersection B is equal to phi, उन दोनों में कॉमन क्या है, फाई है। तो जब कॉमन फाई है बच्चों, तो अगर डी निकाला जाए, डिस्क्रिमिनेंट यानी डिस्टेंस फंक्शन निकाला जाए, तो क्या निकालना चाहिए? हम्म, ठीक है, कुछ कॉमन नहीं है और उसके बीच का, हाँ तो ये डिस्टेंस क्या होगी हमेशा ग्रेटर देन जीरो होगी, लेस देन तो आता ही नहीं, आर की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो होती है, तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। In usual metric space R D which pair of sets is separated, इनमें से कौन सा सेट सेपरेट है, किसमें कुछ कॉमन नहीं है, मतलब जिन्हें हम डिस्कनेक्ट कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं। तो देख लो इन दोनों में तो वन कॉमन है, ठीक, अच्छा, और इन्हें अगर देखा जाए तो अगर देखें तो एक तरीके से वन इसमें है, वो भी कॉमन लग रहा है, कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए वन और वन दोनों ही नहीं है, तो इसीलिए क्या हो गए, डिसकनेक्ट हो गए, सेपरेट हो गए। यहाँ पे वन एक के पास है, जो एक के पास होगा उसे नहीं लेंगे, सिंपल सी बात, जो दोनों के पास नहीं होगा उसे लेंगे। तो आंसर ऑप्शन इसका कौन सा हो गया, ए वाला। आ रही बात समझ में? आगे बढ़िए। नेक्स्ट देखिए, let X D be a metric space and X belongs to capital X, then C X is compact set होता है, है कि नहीं? और आ, एक चीज़ और बोलें, सी एक्स तो फिलहाल इसी को डिनोट करता है, कोई दिक्कत नहीं, सही है, ठीक है। कहीं कहीं पे ये भी आंसर देता है, लेकिन ये दोनों इन्होंने दे दिए तो दोनों लिखना चाहिए इनको फिर तो। चलिए याद रखिएगा, union of all connected subsets of X containing X, ये भी हमारा कॉम्पैक्ट सेट होता है। दोनों दो थ्योरम एक साथ दे दी, कोई बात नहीं है, याद रखिएगा। Let X D be a metric space and A B be a separated sets in X and P Q are non empty subsets of A B respectively, then P and Q are. कह रहा पी जो है वो सबसेट है ए का, क्यू जो सबसेट है वो बी का, ठीक है। तो और ए और बी कैसे हैं, सेपरेटेड है, अलग अलग है, तो पी और क्यू कैसे होंगे, वो भी सेपरेटेड ही होंगे। भाई जब ए भी अलग अलग है, ए का सबसेट है पी, बी का सबसेट है क्यू, तो वो भी अलग अलग होंगे, सेपरेटेड होंगे। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। Let R square D be usual metric space, then the set R square minus Q square. तो देखिए जब भी ये एक थ्योरम की तरह है, हम लोग आर स्क्वायर यानी एक ऐसा ही सेट उठाते हैं, एक ऐसा ही metric spaces उठा उठाते हैं और एक और ऐसा दूसरा metric spaces उठाते हैं, तो उनका अगर डिफरेंस लेंगे और उनके डिफरेंस से कुछ बनाते हैं तो हमेशा कनेक्टेड बनता है। एक जैसे हैं इसलिए कनेक्ट कर सकते हैं, याद रखेगा। तो देखिए चैप्टर यहाँ पे समाप्त हो गया, metric space के MCQ समाप्त हो गए। लास्ट जो चैप्टर था उसमें मुझे कोई कॉन्सेप्ट जो दिखा वो इन्हीं इधर ही निपट गया, कॉन्सेप्ट अलग से बताने की ज़रूरत नहीं पड़ी। लेकिन अब इसके बाद की बात क्या है, इसके बाद की बात है, देखिए हम लोगों ने न्यूमेरिकल एनालिसिस के MCQ कर लिए, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के MCQ कर लिए, metric space के MCQ कर लिए। हम लोग जो हमारी चौथी बुक है ऑपरेशन रिसर्च, उसमें चैप्टर नंबर टू को फुल्ली कवर कर दिया MCQ के साथ। आज चैप्टर नंबर थ्री पे बात करेंगे, उसके उसे भी कवर करेंगे, जैसे जो कि हमारा कॉन्वेक्स एंड कॉन्वेक्स सेट करके है चैप्टर, ठीक है। तो ये तो कर लेंगे, साथ ही साथ इन सब का, इन सब के MCQ एक बार तो हो ही जा रहा है, लेकिन साथ ही साथ एक एक्स्ट्रा सबकी वन क्वेश्चन बैंक आपको और करवाई जाएगी, कम से कम एक क्वेश्चन बैंक और, और ज़्यादा से ज़्यादा एक दो और मिल सकती हैं, मिल सकती हैं, मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि मिल ही जाएंगी, लेकिन कोशिश रहेगी कि एक एक्स्ट्रा और भी हो जाए। लेकिन एक तो करानी है, एक तो एक तो मैंने वादा किया वो तो कराना नहीं कराना है, ठीक है। तो ये आपका metric space का एक बार का MCQ ख़त्म हो चुका है। अब आप मस्त इसे पढ़िए, केमिस्ट्री का एग्ज़ाम दे, दे दीजिए, फिजिक्स का एग्ज़ाम दे दीजिए, उसके बाद आपका मैथ्स का एग्ज़ाम है, और कस के पढ़िए बिल्कुल बिल्कुल खींच कर, और शेयर ज़रूर करिए, लाइक कर दिया करिए, थोड़ा अच्छा लगता है। कमेंट आप लोग करते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है पढ़ने में, और मैं कमेंट्स, सारे कमेंट्स का जवाब भी देता हूँ। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आपके अपने प्यारे से चैनल mathvath पर रुपेश मिश्रा के साथ। Thank you.